सर्वावतारी भगवान swaminarayan. आज का जो फंक्शन है उनके मुख्य अतिथि महामहिम karnataka राज्य के गवर्नर साहब श्री गहलोत साहब, हमारे साधु समाज के आभूषण स्वरूप श्री मुक्तिदानंद स्वामी जी, हमारे इधर के एमएलए साहब पुट्टराजू साहब, सभी गेस्ट वाले बच्चों के माता-पिताओं और सभी आमंत्रित मेहमानों, जय श्री swaminarayan. swaminarayan gurukul mysore का आज lokarpan हो रहा है। swaminarayan gurukul का उनकी शुरुआत भारत के स्वतंत्रता के साथ हुई है। आज भारत का भी अमृत महोत्सव हमारी गवर्नमेंट मना रही है। हमारी आज संस्था है, उनको भी प्रथम ब्रांच 1948 में स्थापित हुई थी, उनको भी ये साल 75 साल हो रहा है। प्यारे सज्जनों, swaminarayan gurukul का रोल यही है कि हमारा जो नया जनरेशन है उनमें education के साथ अच्छे संस्कार का सिंचन करना। education एक gurukul का जो मिशन है, विद्या, सद्विद्या और ब्रह्म विद्या। विद्या यानी मॉडर्न education, सद्विद्या यानी ट्रेडिशनल education और ब्रह्म विद्या यानी spiritual education. आजकल विद्या का तो बहुत ही चलन है और ये शायद gurukul से भी अच्छी स्कूलों ये प्राप्त है, फिर भी ये gurukul का मुख्य रोल, यूनिक रोल यही है कि हमारा नवा, नया जनरेशन में हमारे हिंदू धर्म के, हमारे समाज में अच्छे संस्कार लुप्त हो जा रहे हैं। आज का नया जनरेशन पढ़ाई करके अपने माता-पिता से दूर, मेंटली दूर हो जा रहे हैं।
तो gurukul का यही रोल है कि अपने माता-पिता को रिस्पेक्ट देना और बैड हैबिट से दूर रहना। आज के मीडिया का ये नया जनरेशन पर इतना प्रहार हो रहा है कि उनका कैरियर ये जो बनाने का टाइम है उसी टाइम में वो बिगाड़ देते हैं। तो gurukul यही रोज रोल बना रहे हैं कि नए बच्चे में स्मोकिंग वगैरह जो बैड हैबिट है वो कभी भी नहीं आना, ये gurukul का मुख्य रोल है। और अपने अपने इष्ट देव को मानना ये gurukul का रोल है। आज <clears throat> education का चलन बहुत हो गया है, फिर भी अपने खुद माता-पिता को भी बच्चे को अच्छे संस्कार देने का टाइम नहीं है। वो ज़रूरत पड़ती तो पैसे दे देते हैं, लेकिन पाँच मिनट बैठकर बच्चे को अच्छी बात सिखाना उनके पास टाइम नहीं है। शायद उनके पास टाइम रहता तो भी बच्चे उनसे सीखने को तैयार नहीं है, क्योंकि सिखाने का कैपेसिटी उन्होंने गुमा दी है। बच्चों को अच्छे संस्कार देने में अपने माता-पिता की भी कुछ क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। वो व्यसन में डूबे हुए रहते हैं और अपने पुत्र को बताते हैं कि भाई आपको व्यसन नहीं करना, तो मानेंगे नहीं। बच्चे का जो लाइफ है वो अनुकरण करने का है, वो मानने का नहीं है। बच्चा जो हमारा वडील करते हैं उनका अरुण अनुकरण करते हैं। इसलिए आज नया जनरेशन को अच्छी अच्छा मार्गदर्शन बताना ये बहुत दुर्लभ हो रहा है। उनका रोल एक gurukul कर रहा है। आज हमारे विज्ञान ने इतनी संशोधन किया है कि नए नए बियारण का वो डेवलप हो रहा है। पशुओं में भी उनकी नस्ल सुधारने का प्रोग्राम हो रहा है। लेकिन दुर्भाग्य की बात यही है कि एक मनुष्य की नस्ल सुधारने का कोई नाम नहीं लेता है। हमारे राज्य के आगेवानों और धर्म के आगेवानों कुछ प्रयत्न करते तो भी उनका चलने वाला नहीं है। ऐसी परिस्थिति में ये swaminarayan gurukul ने एक रोल निभाया है कि बच्चे वो कच्चा माल जैसा है, उनमें gurukul में आके पढ़ाई के साथ साथ उनकी एक कच्ची उम्र है तो उनमें जो अच्छे संस्कार दिए जाएंगे वो लाइफ टाइम रहेंगे। तो प्यारे सज्जनों, ये gurukul नया जनरेशन का घड़तर का कार्य कर रहा है। उनके जीवन में अच्छे सद्गुण, आदमी विद्या से सुखी नहीं होता है, अच्छे सद्गुण से सुखी होता है। तो gurukul उनमें प्रयत्न करते हैं। मैं विद्यार्थियों के जो माता पिता हैं उनको भी अनुरोध करता हूँ कि आप भी ये gurukul को ये कार्य में सहाय करें, क्योंकि आपका बच्चा है वो उन जो अच्छा संस्कार वाला होगा तो आपकी संपत्ति है। आपकी जो पैसे, बैंक बैलेंस और समृद्धि वो सच्ची संपत्ति नहीं है। आपकी संस्कारी नया जनरेशन वो ही आपकी सच्ची समृद्धि है। आपके पास कितनी भी समृद्धि होगी और आपके नया जनरेशन में अच्छे संस्कार नहीं होंगे तो आपकी समृद्धि का कोई मीनिंग नहीं रहेगा। और आपके बच्चे में आपकी जो प्रजा है उनमें अच्छे संस्कार रहेंगे और आपके पास शायद ज़्यादा समृद्धि नहीं है तो वो बटोर लेंगे और उनकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलो हम सब मिलके ये बच्चों का जो कैरियर बनाना कोई एक के बस में नहीं है, बहुत सेंसिटिव बात है। जैसे एक नया पौधा को बड़ा करना उनमें बहुत मेहनत पड़ती है, उनसे भी ज़्यादा एक बच्चे का अच्छा कैरियर बनाना वो बहुत ही सीरियस है और बहुत ही टफ भी है। तो ये swaminarayan gurukul तो उनको बच्चे को अच्छा प्लेटफॉर्म दे रहा है और अच्छी मेहनत कर रहे हैं। हमारे पूरे स्वामी जी और स्टाफ ये आपके बच्चे में अच्छे संस्कार आए, education के साथ संस्कार आए, उनकी मेहनत कर रहा है। आप उनके जो माता पिता है, वालीगण है, उनकी भी अपेक्षा उनमें ज़रूर रहती है। आप ज़रूर उनमें मेहनत करिए, सहाय करिएगा। हम सब मिलके ये नया जनरेशन ऐसा बनाए जो अपने कुटुंब के लिए भी सुखरूप हो और देश का अच्छा नागरिक बने, ऐसी ये शुभकामना करके मैं विराम लेता हूँ। जय swaminarayan.